Hello friends, welcome to vegdesiaromas. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही स्पेशल हलवे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। कहने को तो ये सिंपल सा सूजी का हलवा है, पर देखने में और टेस्ट में यह मूंग की दाल के हलवे जैसा लगता है। यह बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है और इसे बनाने में इंग्रेडिएंट्स भी काफ़ी कम यूज़ होते हैं। फ्रेंड्स, ये हलवा मेरे दिल के भी काफ़ी क्लोज़ है, क्योंकि जब मेरी नई नई शादी हुई थी तो ये वो पहली डिश थी जो मैंने अपने इन-लॉज को बना के खिलाई थी और सभी हैरान थे कि नई बहू ने कब में तो दाल भिगोई, कब दाल पीसी और कब झटपट हलवा तैयार भी कर दिया। <laughs> है ना स्पेशल? तो आइए let's get started.
सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी सूजी। फ्रेंड्स, इसमें मैंने कोई ग्राम्स का, कोई मेजरिंग बोल्स का वैसे कोई वो नहीं लिया है, जो सिर्फ एक कोई कटोरी लीजिए, उसी से हर एक चीज़ मेजर कीजिए। सो this is one कटोरी सूजी। जितनी सूजी है ऑलमोस्ट उतना ही शुगर लेना है, उससे थोड़ा सा कम घी ले लीजिए। मिल्क मिल्क इतना सारा नहीं लगेगा, ये Warm Milk है। ये ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें ऐड किया है बादाम एंड रेजन्स, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, और पानी। सबसे पहले एक बोल में हम सूजी डालेंगे और इसमें थोड़ा सा मिल्क डाल के मिक्स कर देंगे। बस इतना मिल्क डालना है कि ये सूजी मिक्स हो जाए और हमारी एक दाल की पिट्ठी को रिजेंबल करे। ज़्यादा मिल्क अगर हम डालेंगे तो हमें इस सूजी को बाद में भूनने में प्रॉब्लम आएगी। देखिए, अब ये मिक्स होने के बाद कुछ इस तरह दिख रहा है। जब हम इसे देखेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मिल्क नहीं है, लेकिन जब हम इसको हाथ में लेके ज़ोर से प्रेस करेंगे तो हमारी हथेली में थोड़ा सा एक्स्ट्रा मिल्क आएगा, कुछ इस तरह से, पर बहुत थोड़ा सा। टू टेबल स्पून में ये सब मिक्स हो गया है। अब हम इसे टेन मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इस हलवे के लिए हम चाशनी भी अलग से नहीं बनाएंगे। जिस मेजरिंग बोल में हमने सूजी को मेजर किया था उसी मेजरिंग बोल में टू बोल्स पानी लेंगे इस तरह से, और उसके बाद जो हमने शुगर ली थी अराउंड वन बोल, उसको डालेंगे और मिक्स करके रख देंगे।
तो फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए हैं। दस मिनट बाद ये देखिए हमारा ऐसा लगता है सूजी, इसने सारा एक्स्ट्रा मिल्क पी लिया है। ये बिल्कुल इस टाइम दाल की पिट्ठी को रिजेंबल कर रहा है जो हम मूंग दाल हलवे या किसी भी दाल के हलवे में बनाते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक हैवी बॉटम कढ़ाई में लो फ्लेम की पे घी को अराउंड टेन सेकेंड्स के लिए वार्म करेंगे। इस घी में हमें सूजी को रोस्ट करना है। फ्रेंड्स, रोस्ट करने से पहले मैं आपके साथ दो टिप्स शेयर करती हूँ जो बहुत यूज़फुल टिप्स हैं और जिन्हें जब हम यूज़ करेंगे तो हमारा हलवा कढ़ाई में कभी भी नहीं चिपकेगा। सूजी को भूनने से पहले इस कढ़ाई में से हम ऑलमोस्ट सारा का सारा घी लेके अपने उस बोल में डालेंगे जिसमें हमने सूजी को मिक्स किया है, कुछ इस तरह से, और कढ़ाई में सिर्फ एक या दो चम्मच घी ही छोड़ेंगे। ऐसा करने से हमारा घी इजीली मिक्स हो जाएगा और सूजी में भूनते हुए लम्स नहीं पड़ेंगे। उसके बाद जो हमने कढ़ाई में ये दो चम्मच घी छोड़ा है, इसमें हम ऑलमोस्ट वन फोर्थ टीस्पून सूजी डालेंगे, सूखी हुई सूजी, और उसे कढ़ाई में कुछ इस तरह घुमाएंगे। ऐसा करने से जब भी हम अपना हलवा भूनेंगे तो वो कढ़ाई से चिपकेगा नहीं और आराम से हम उसे भून सकते हैं।
तो friends, now it's time to add हमारा जो ये सूजी का पिट्ठी है, इसे हम इस घी में डालें और इसे भूनना स्टार्ट करें। फ्रेंड्स, इसे बहुत ध्यान से भूनना है, बहुत पेशेंस का काम है ये। मीडियम से लो फ्लेम पे इसे बार बार चलाते रहना है। फ्रेंड्स, हलवे में ध्यान देने के लिए बस एक यही बात है कि इसे हम बार बार चलाते रहें। नहीं चलाएंगे तो हमारी सूजी जल जाएगी और हलवे का टेस्ट में मज़ा नहीं आएगा। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं सूजी ने अपना कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है, बट क्योंकि हमें इसे दाल के हलवे का लुक देना है और ये सूजी भी भीगी हुई है, तो इसे अभी हम थोड़ी देर और पकाएंगे जब तक ये डार्क ब्राउन ना हो जाए। एट this stage हम अपने ड्राई फ्रूट्स भी इसमें ऐड कर देंगे ताकि सूजी के साथ वो भी बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाए और उनका फ्लेवर भी सूजी में आ जाए। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हमारी सूजी डार्क ब्राउन कलर की हो गई है। इस टाइम हम सूजी को कंटिन्यूस चलाएंगे, बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं। This is the colour that we were looking for और ये परफेक्ट टाइम है जब हम इस मिक्सचर में अपना चीनी और पानी का मिक्सचर ऐड करेंगे। ये देखिए, let's add. Oops, मेरी सारी शुगर नीचे रह गई, कोई बात नहीं, मैंने उसे भी इसमें ऐड कर दिया है और देखिए अब इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें इस हलवे को मीडियम फ्लेम पे पकाना है जब तक कि ये हलवा साइड्स ना छोड़ दे। देखिए कुछ इस तरह से हमारे हलवे ने साइड छोड़ दी है और यही पहचान है कि अब हमारा हलवा बनके पूरी तरह तैयार है। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। अब किस बात का इंतज़ार, चलिए इस हलवे को सर्व करते हैं और फटाफट से टेस्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा हलवा सर्व। अब इस पे गार्निशिंग के लिए let's add some chopped pistachios और थोड़े से बादाम। लुक में तो ऐसा लग रहा है जैसे अभी अभी मूंग की दाल का हलवा फ्रेश बन के आया हो। मुझसे तो बिल्कुल कंट्रोल नहीं हो रहा, ऐसा लग रहा है अभी सारा का सारा खा जाऊं। आप लोग कैसे कंट्रोल करके बैठे हैं? चलिए फटाफट सारे इंग्रेडिएंट्स उठाइए और झटपट ये हलवा बनाइए। फ्रेंड्स, I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई तो do like it और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आगे और भी अच्छी अच्छी टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए। Thank you for watching.